देश के अंदर अपन सोच रहे हैं अपन बैठ लिए अरे बोटरों तुम बहुत सिदे हो बहुत सिदे हो सरकार बहुत बुद्धु बना रहे हैं अभी तक का नियम था मरे हुए पसु ही नियाद किये जाते थे मास एक प्रिस्ताव पास होने वाला है सत्रा तारीक को जिसमें जिन्दा पसु नियाद किये जाएंगे जीवित पसु क्योंकि मरे हुए का मांस वहां तक जाके ठंडा हो जाता है अब भारत देख जीवित पसु का नर्याद करेगा जिन्दा पसु का अभी तो मरे हुए जाते थे मांस जाता था अब जिन्दा जाना है 17 तारीक को ये भारत पर कलंक लगने वाला है शारे भारत के लोगों से मेरा कहना है 17 तारीक के पहले-पहले कल सत्रा है जलना तो सब को है यह जलना तो सब को है यह तो जिन्दा डिला रहो ना बापको मरे बापको जलाते हो के नहीं तो फिर जिन्दा जला दू हद हो गई हर शीद की बाहरती जिन्दा पसू को जाके जिन्दा जान है जिन्दा बस्तू का निर्याद किया जा सकता है जान का निर्याद नहीं किया जा सकता है बस्तु का नर्याद किया जाता है डेर्ट बारी चरो ठीक है मार करके बस्तु बना दी बस्तु बैची तुम तो जिन्दा बाब को बेंच रहे हो जीवत वाप को बेंच रहे हो जीवत गौमाता को बेंचोगे जीवत नंदी को बेंचोगे जीवत संकरजी के नंदी को बेंचोगे जीवत आदिनाथ के चिन्न को बेंचोगे जीवत अवस्ताम मेंचोगे तो क्या बुराइ यह जो मनुश्य waiting कि किया जाता है । चोड श्मंगलर लोग जिन्दा बच्ची यहोग को ढरियात करते हैं। वुनको क्यों अपरादी कहते हैं। भुएhee थारीकह एक दिन यह आजाएगा की जिद्दा करते खरते हम मनुष्यों को भी निर्याज चालू हो जाएगा रोको जागो छेतो, सारी समात चेतो, जैन छेतो, अजैन चेतो, हिंडू बैठनो साब छेतो बिश्ण दू परिशार, बजन दल, जैन दल, महा सबार, सारे भारत के लोग छेतो इसमें जहां धां तक मेरी आवाज जा रही है जो जो आज मेरा प्रुचन सुन रहे हैं आप दिन भर में मोबाइल चिलाते हैं आज की वार सेफ जो मैं बोल रहा हूँ इसको सारे भारत में फैलाना है दो घंतों के अंदर हर ब्यक्ति को फैलाना है और उससे के देना जो सुनेगा वो आंगे भेजे वो आंगे भेजे और सारे भारत से कहे जिंदा पस्वों के निर्याद पर इतनी आपक्ति लग जाएं कि सवा अरब की जंता है तो डेड़ अरब आपक्तिया लग जाना चाहिए यह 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 नहीं होना मेरेन मोधी से मैं कहना चाहूंगा आपसे बहुत बड़ी उम्मीद थी आप खुश साकाहारी हैं पचाते विदेश में आप गए थे तो आप निपू के बल पर रहे साकाहारी हैं कम से कम इतना अन्याय तो आपके राजमनी होना चाहिए कि जिंदा पश्वों के का पास होता है तो देश पर कलंक है यह भारत माता तुम्हें कभी माफ नहीं करेंगे और भारत मा की धर्ति का अभी साफ जन्म जन्मांत्रों तक भोगना पड़ता है इसलिए सासन से प्रिसासन से न्यालय से सब्से मेरा कहना है कि इस पृस्ताव को पास मत होने दो यह भा अचना बहुत बड़ी चीज है और सारे हमारे भारती लोगों से कहना है कि आप लोग अपनी आपत्यां भेजें कहां भेजना है भारत सरकार को पसू मंत्राला भारत सरकार को आपत्ती बोलो आज सारे भारत के हिंसा के प्राद प्यारियों को आज सारे भारत बास्यों को भारत माता की सोगंध है आज सोने के पहले पहले यह आपत्ती वर्शुपालन सरकार के पाश पहुँच जाना चाहिए मंत्रा में भोजन बाद में करना, दुकान बाद में खोड़ना, सयन बाद में करना पहले आपत्ती दर्ज कराओ कि हमारे देश का ये कलंक है, संसिस्तिक राब है जिन्दा पसु का निर्यात नहीं होना चाहिए हर महला पर उसको गर में दस लोग हैं, दसो करो जितने मॉबायल हैं, उतने मॉबायलों से ये जाकर के दर्ज होना चाहिए आपत्ती ए मस सोचो कि पता जी ने कर दिया तो बेटा नहीं करे पत्ती ने कर दिया तो सब लोग अपने अपने मॉबायल से अपनी आपत्ती दर्ज कराओ अपना काम है राजा को सचेत करना कम से कम इतना हो जाएगा राज सरकार नहीं मानेगी तो आप सब कम से कम उन पस्वों के हत्या के पाप से बच जाओ क्योंकि आपने आपत्ती जताई थी और देश की आपत्ती जताने के बाद कल 17 जून आपत्ती लगाने की आखरी तारीक है और यदि तुमने आपत्ती नहीं लगाई तो जितने पसु भेजे जाएंगे उन सब के हत्यारे तुम लोग माने जाओगे क्योंकि तुमने आपत्ती नहीं लगाई अपना काम आपत्ती लगाना है